कट्क में जिला अस्पताल के अंदर धर्मे पर बैठी नर्सों को अस्पताल प्रमंधन में अल्टीमेटम लेटर देकर बाहर जानी को कहा। जिससे आक्रोशिद नर्सों ने टेंट लगा कर जिला अस्पताल केट पर बैठी धरने पर जिला शहर कॉंग्रेस सद्ध्याक्ष मिधिलेज जैन धरना स्थाल पर पहुँच कर नर्स असोसियेसन द्वारा की जा रही हलताल को कॉंग्रेस पार्थी का समर्थन दिया बता देंगी बारा सूत्री मांगों को लेकर हर्ताल करने का फैसला किया है और जिला अचिक साले कटनी के ठीक सामें नर्सों का धरना पर दरशन जारी है नर्सेज एसोसियेसन द्वारा अपनी बारा सूत्री मांगों को लेकर विगत चार दिन से ये जिलाचिक साले के बाहर ये अपना अंदोलन किया जा रहा है कांग्रेस पार्टी ने आज आकर हम लोगों ने आज नर्सों की मांगों को समर्थन किया है ये नर्सों ने कोरोना संक्रमन काल में अपने प्राणों को संकट में डाल कर मानवता की रख्षा की लोगों को उप्चार दे करके उनकी प्राण रख्षा की और शिवराज सिंग जी की सरकारने समय समय पर कहा कि हम इन कोरोना योध्राओं को प्रमोशन देंगे उच्य वेतन मान देंगे पुरानी पैंशन योधिना लागू करें और इनका संबान करें गे अंकमपन युक्ति देंगे लेकिन अब कोरोना संकमाल काल थोड़ा कम हुआ अब घोसनाओं पे अमल करने की आवस्चता थी लेकिन शुराज सिंग की सरकार ने ऐसा कोई भी आदेश नहीं निकाला जो कि उनकी घोसनाओं की पूर्टी करता हो आज हमारी बहने हमारी जितनी नरसे हैं जो की सेवा भाव से अपने प्राणों को संकट में जाल करके लोगों की प्राण अच्छा करती है आज वो विचारी सडक पर बैठने के मजबूर हो गई ये कैसा कैसी सरकार है कैसे मुखमंत्री है जो बेहनों को कहते हैं ये मेरी बेहन है और लेकिन आज जब उनकी बेहने सडकों पर बैठी है तो उस भाई का प उनके संगर्स में अपना साथ देंगे देखिए भारती जंता पार्टी के लोग दिखावा करते हैं किस बात का सम्मान अरे सम्मान करना है तो इनके मांग पत्र की मांगे पूरी कर दो इससे बड़ा सम्मान कुछ नहीं होगा तुम एक फूल दे करके सम्मान करते हो अगर चाहते हो कि इनकी मांगे सही है अगर यह नर्से सही है तो भारती जंता पार्टी के लोग यहां आ करके इनके धरने में इनकी अंदोलन को समर्थर क्यों नहीं देते हैं अगर इनको उठाने की कोसिस की जाएगी तो पूरी कॉंग्रेस पार्टी सरक प्यार करके इनकी साथ देगी और प्रसाथन से लड़ेगी अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चनल पुलिस बीरो करेट्स न्यूस को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999